दोस्तों अगर बात करें बॉलिवूड फिल्म इंडस्ट्री की तो आपको बताते चले कि बॉलिवूड में आए दिन एक से बढ़कर एक फिल्म में आती रहती हैं लेकिन दोस्तों कुछ फिल्में ऐसी रहती हैं जो दर्सक के दिल में जगा बनाने में काम्याब हो जाती हैं जियां दोस्तों हम बात कर रहे हैं फिल्म क्रिस की दोस्तों क्रिस भी ऐसी एक फिल्म थी जो कि दर्सों को काफी ज़्यादा पसंद आई थी लेकिन दोस्तों आपको बताते चले कि जल्दी आपको क्रिस फोर देखने को मिलेगा दोस्तों आपको बताते हैं कि Chris 4 का जो स्टार कास्ट है वो लगभग फाइनल मान लिया गया है जियां दोस्तों कन्फर्म हो चुका है स्टार कास्ट Chris 4 का लेकिन दोस्तों सबसे बड़ा सस्पेंस ये है कि आखिरकार Chris 4 में विलेन कौन होगा जियां दोस्तों क्योंकि जो Chris 4 में एक्टर जो Chris बने हैं रायानी की दित्तिक रोसन वो इतने तगड़े हैं और इतने फिट नजर आते हैं तो उनका जो सामने वाला विलेन होगा वो भी फिट होना चाहिए तो दोस्तों ऐसे में खबरे आ रही हैं कि बॉलिवूड के खिलारी कुमार यानी की अक्षे कुमार को इस फिल्म के लिए अप्रोच किया गया है जियां दोस्तों इस फिल्म में अक्षे कुमार जो हैं वो विलेन की भूमी का निभाते हुए नजर आ सकते हैं अभी इसकी official announcement नहीं हो पाई है लेकिन जल्द ये खुसकबरी सुनने को हमको मिल सकती है दोस्तों आपको बताते चले कि रोबोट 2 में भी हाली में अक्षे कुमार ने विलन की भूमी का निभाई थी और काफी जबज़स्त भूमी का निभाई थी और उसी को देखते हुए उनको विलन के लिए एप्रोच किया गया है लेकिन दोस्तों आपको बता दे कि राकेस रोसन जोकी रितिक रोसन के पापा है उनके पसंद में यानि की विलन के केडार में नवाजुदिन सिद्धिकी का भी नाम आ रहा है तो दोस्तों ये देखना काफी दिल्चस्प होने वाला है कि आखिरकार कौन से स्टार को फाइनल किया जाता है विलेन के तौर पर अक्षे कुमार या फिन नवाजुद्दिन सिद्धिकी तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि किसको होना चाहिए उनके अपोजिट में रितिक रोसन के नीचे कमेंट सेक्षन में लिख के बताइए वहीं क्रिस फोर से जुड़ी जानकारी के लिए सबस्क्राइब करने टॉप ओपन फैक्स ताकि बॉलिवुड की हर खबर मिले आपको सबसे पहले धन्यवाद